What's up guys, welcome back once again So दोस्तों आज की फिल्म जो एक्स्प्लेइन करने वाले हैं उसका नाम है Invisible Girl So मूवी के शुरुआत में हम एक मेटरोइट को देखते हैं जो प्रित्वी की तरफ तेजी से बल रहा है किसी भी समय वो हमारी धर्ती पर आ सकता है और फिर सीन शिफ्ट होता है जिसके बाद हम आल नाम के आदमी को देखते हैं जो कि समुंदर के बीच में ख़डा होता है एक बड़े शिप के पास दरसल उसे शिप के कुछ समान को ले जाना था जिसके लिए वो अपने साथ एक छोटी बोट ले के आया था लेकिन ओरका जो नहीं मानता है जिसके बाद ओल के दिमाग में एक आइडिया आता है वो बड़े ship के owner से कहता है कि तुम boat पे एक टन का समान रखवा दो लेकिन उसे बताना मत तुम उसे कहना कि ये सिर्फ 600 किलो का ही समान है अब ship का मालिक all की बात माल लेता है और चोटी boat पे एक टन का समान रखवा देता है और आगे जाके हमें इस बंदे की चलाकी का अंजाम दिखता है दोस्तों कुछ दूरी बजा के बोट डूब जाती है क्योंकि समान उस पे जादा हो गयता है जिसके साथ साथ पूरा समान भी डूब जाता है लेकिन उस चोटी बोट का मालिक और ओल दोनों जैसे तेसे करके किनारे तक आ जाते हैं और अपनी जान बचा लेते हैं अब जो बोट डूब गई थी उसके बदले ओल को पैसे देने थे लेकिन उसके जेब में एक फूटी कौडी भी नहीं थी वो उस बोट के मालिक से अपनी कार को एक्सचेंज कर लेता है क्योंकि उसके पास अभी कोई आप्शन नहीं है विल यहां से ओल एक बैंक में जाता है जहां वो अपनी बच्पन की दोस्स सुटलाना से मिलता है जो कि उस बैंक में कैशर ही जॉब करती है ओल बोलता है कि उसे लोन की जरुट है लेकिन जब सुटलाना उस लोन की रकम सुनती है तो वो शौक हो जाती है क्योंकि वो ओल पूरे एक मिलियन डॉलर की लोन मांग रहा था सुटलाना उसे बोलती है कि तुम्हें इतना बड़ा लोन कोई नहीं देगा जब तक तुम्हारे पास कोई अच्छा सेक्योटी ना हो अब ओल काफी परिशान हो जाता है पर सुटलाना उसे कहती है कि चलो मैं तुम्हें अपने डैट से मिलवाती हूँ वो शायद तुम्हारी कुछ मदद कर सके सो यहाँ पर मैं आपका पताद हूँ कि यह दोनों एक दूसरे से काफी प्यार करते हैं इसी वज़े से सुटलाना उल की मदद करती है इसके बास सुटलाना उल की खटारा कार में बैठके अपने घर के लिए निकल जाती है यहाँ हम सुइतलाना की family को देखते हैं जो की काफी बड़ी होती है अब उसकी family में हर किसी के अपने dreams होते हैं जैसे कि उसके dad जिसका नाम Bross होता है वो चाहते हैं कि पूरी family उनके साथ रहे और वहीं उनकी लीटा theater artist बनना चाहती है उनका बेटा जिसका नाम लिख है वो आर्मी में जाना चाहता है लेकिन वो अस्तमा का मरीज है जिस वज़े से वो हर बार रेजक्ट हो जाता है अब घर की सबसे छोटी बेटी शाशा को जल्दी से बड़ा होना है ताकि वो सारे काम कर सके जैसे कि सारे बच्चे करते हैं वे और की सिक्योटी से फिर बाद में उसे चुकाते नहीं हो जिसके बाद बैंक वाले हम जैसे शरीफ लोगों को परिशान करते हैं अब ब्रॉस यह बोलके वहां से जाने लगते हैं और हम देखते हैं कि मेटिरॉइट एर्थ पर आ रहा है वो भी काफी करीब आ गया और तब गए हैं सब लोग फॉरण भागते हुए घर के अंदर जाते हैं और वहां से ग्रांड फादर को निकालते हैं इसके बाद और सबसे कहता है कि हमें मेटरॉइट को ढूंडना चाहिए ताकि हम उसे बेच की कुछ पैसे कमा सके उसकी बाद सारे लोग मान जाते हैं और उसे मेटरॉइट को ढूंड लेता है पर इसी वीच ग्रांड फादर ओल को बलाते हैं और उसे कहते हैं कि मेरे जाने का अब टाइम आ गया है अब ये बोलने के बाद वहीं टपक जाते हैं और ये देखकर ओल थोड़ा उदास हो जाता है वो सोच में पर जाता है कि आकिर वह ग गरी खल का लिकविट बन गया है लिख बताता है कि उस लिकविट को डाइट ने गलती से लाथ मारके गिरा दिया था जिसे वो पूरे घर में फैल गया है अब दोस्तों यहाँ पे एक ट्विस्ट की बात पता चलती है उस मेटरोइड के फैलने के वज़े से घर में और ये सब देख के पूरे घर के लोग काफी खुश और शौक भी हो जाते हैं इसी बीच उन्हें एक और बात पता लगती है कि अगर वो साथ में रहे तब ही ये पावर काम करेगी वरना ये पावर काम करना बंद कर देगी यानि कि उन्हें 20 मीटर की दूरी के अंदर ही रहन पड़ेगा अगर उन्हें इस पावर का इस्तेमाल करना है अब जो आल होता है वो लीला और शाशा को लेके डॉक्टर के पास जाता है ताकि वो चेक करा सके कि उनकी बाड़ी के अंदर कोई दिक्कत तो नहीं है लेकिन डॉक्टर चेक करने के बाद बोलते हैं कि ऐसा लेकिन मिस्टर ब्रॉस उसकी इस बात को इग्नोर कर देते हैं तबी महां लिक आता है जो सबको बताता है कि उसे अपनी पावर का पता लग गया है वो सारे लोग को बताएता है कि वो अब जानवरों से बात कर सकता है जिसके लिए वो अपने डॉक के पास जाता है और पास कोई पावर नहीं थी, यह सोचकर वो काफी उदास हो जाता है, उसे काफी बुरा लगता है, जबकि उसने ही मेडिरोइट को ढूंडा था दोस्तों, अब अगली सुबा हम मिस्टर ब्रॉस को देखते हैं, जो कि ट्वालेट कर रहे होते हैं, उसी दोरान वो एक लंबी सांस लेते हैं, और तभी अचानक से वो घर के बाहर आ जाते हैं, यानि कि उनके पास भी उनकी पावर्स आ गई थी, जिससे वो कहीं पे भी ट्रैवल कर सकते थे, और इसके कुछ दिर बाद मिट्र ब्रॉस सभी को लेके लेक के पास जाते हैं, जहांपर सारे लोग अपने अपनी पावर को ट्राइ करने लगते हैं, सारे लोग काफी खुछ होते हैं, और तबhी ओल सबसे कहता है कि क्यूंना हम लोग एक बैंक लूटें, अपने पावर हो जाता है और कार से वहां से जाने लगता है लेकिन सुरतलाना उसकी कार में जाके बैट जाती है और दोनों वहां से निकल जाते हैं लेकिन दोस्तों तभी अचानक से एक आदमी कार आके उनके सामने रुकती है वैला आपको याद होगा कि हमने कहानी की शुरुआत में एक बड़ा सा शिप देखा था जिसका ओनर से All ने वादा किया था कि उसके एक टन का समान वो सही सलामत उसकी जगा पहुचा देगा लेकिन उसने उसे डुबा दिया ये वही आदमी होता है जिसका वो समान था और All ने उसे वादा किया था कि वो उसके एक मिलियन डॉलर का जो समान था वो से वापस करेगा अब अभी तक उसने उसके पैसे वापस नहीं किये थे तो वो डॉन All को अपनी कार में वोलाता है और उससे कहता है कि मेरे एक मिलियन डॉलर तुम कब दे रहे हो अब नेक्स सीन में हम All और सुतलाना को ब्रॉस को लेके एक बंगले में जाते हुए देखते हैं ताकि उसे वो देखके उसके मन में थोड़ा सा लाला चा जाए और वो बैंक लूटने के लिए हाँ कर दे लेकिन मिस्टर ब्रॉस ठहरे गुर्कुल के प्रिंस्पल नारैन जैसे जिनके उसूल ही सब कुछ होते हैं बले ही पिछवाले में आग लग जाए लेकिन नमा भी ना घटे वेल आगे बढ़ते हैं अब यहां सुटलाना उसे थोड़ा इमोशनल ब्लैक मेल करती है ताकि वो रोने लगती है और अपने डैट से कहती है कि मैंने आपसे आज तक कुछ नहीं मागा यह पहली और आखरी चीज है जो मैं आपसे मांग रही हूँ प्लीज मान जाएए उस लेके वापस आजाएगी बिना कोई दिक्कत के अब यह इनका काफी आसान प्लान था इन्हें बैंक लूटने का अब रात में और गार्डन में होता है जहां वो एक कप को उठाने की कोशिश करता है बिना उसे चुए और वो उठा भी लेता है लेकिन तब ही वहां सुथला बिना जाना है लेकिन ऑल आ कर देता है लेकिन थोड़ी देर बात वहां कर देता है क्योंकि उसे इन लोगों की जरौत ही वह सारे लोग एक ओसेटर में जाते हैं जहां वएक डीरेक्टर को अपनी पावर्स दिखाते हैं जिसके वहасे काफ़ी पैसे घमा सके हैं वलिनीक स ग्रैंट फांदर की आखरी विश होती है कि उनका फूनरल काफी अच्छे से हो जिस वजे से वो इस एजेंट के पास आये थे अब इसके बाद ओल और शाषा एक साथ डिनर करने जाते हैं लेकिन वहाँ ओल को कुछ गुंडे काफी बुरा भला बोलने लगते हैं जिससे कि श इसके हम जानते हैं वह इन्विजबल हो जाती है लेकिन उसके कपले अभी भी दीख रहे होते हैं तो वह अपने कपले भी उतार देती है और फिर इन्विजबल होके और पुलिस की कार आगे धका देने लगती है जिससे कि उन लोगों की रेंज दूर हो जाती है और अंदर सुरतलाना दिखने लग जाती है जैसे कि मैंने आपको बताया कि अंको पावर्स को यूज करने के लिए आस पास ही रहना जरूरी है और ये मुसीबत देखकर और कार से बाहर आता है और सारे लोगों को एक रेंज मिलाता है जिससे कि सुरतलाना फिर से इन्वीजिबल हो जाती है और थोड़ी देर बाद वो आपस कार में आके बैट जाती है बिना पैसे लिए क्योंकि बाहर आप पुलिस आ गई थी है और सारे लोगों को एक एक करके पुलिस की कार रोक लेती है उसी समय ब्रॉस गायब हो जाते हैं वासे पर पुलिस उन लोगों की कार के पास आती है और उन्हें कुछ नहीं बोलती और जाने देती है वेल अब थोड़ी दिर बाद सुछलाना के पास ब्रॉस का कॉल आता है और वो से बोलते हैं कि उन्हें नहीं पता कि वो गायब हो कि कहां पहुँच गए हैं उसी समय कुछ पुलिस आफिसर अपनी वैन का गेट खोलते हैं और हम उसमें मिस्टर ब्रॉस को देखते हैं मतलब कि वो गायब हो कि पुलिस की वैन में पहुच गएते हैं अगर ऐसा हमने करा तो हम कभी भी बैंक नहीं लूट पाएंगे, तुम लोग एक नमबर के बेवकूफ हो, तब ही लीटा बताती है कि उसका कल थियेटर में शो है, और ये सुनकर आल कहता है कि हम कल सारे लोग को लीटा की तरफ डाइवर्ड कर देंगे, और रात के अंधिरे में बैंक को लूटने जाएंगे, सीन शुफ्ट होता और हम थियेटर का सीन देखते हैं, जहां पर काफी तादात में लोग आयोए थे, लीटा को उड़ता हुआ देखने के लिए, लेकिन लीटा इतने सारे लोग को देखे काफी नर्वस हो जाती है, और वहां से उलके भागने लगती है, अब सुटलाना और ओल उसे समझाने के लिए उसके पास जाते हैं, पर इसी बीच ओल का वो जो डॉन होता है वो से देख लेता है, और जिसके बाद डॉन की लोग ओल को काफी बुरी तरह से मारते हैं, और ओल अपनी टूटी हुई हड़ियों को लेकर थीटर से बाहर आता है, और वहां उसे सुटलाना का परिवार दिखता है, वो उसे गुसे में कहता है कि तुम लोगों को दुनिया की चाहे जितनी भी आधुनिक चीजे दे दो, तब भी तुम लोग उससे अपना पिछवारा ही साफ करोगे, और मिस्टर ब्रॉस को उसकी ये बात काफी बुरी लगती है, और वो इतना बुरा मान जाते हैं कि वो औल को पकड़ के गाली में बंद कर देते हैं, और ठान लेते हैं कि ये वो अब चूरी करके रहेंगे, अब सारे लोग दोस्तों आधी रात को बैंक के पीछे वाले गेट पर पहुँच जाते हैं, और फिर लीटा उटके बैंक की खिड़की पे एक चेंड बांद देती है, जिसके बाद शाषा अपनी पावर से यूस करके उस खिड़की को पूरी दरा से उखाड लेती है, वही मिस्टर ब्रॉस उस बैंक के सारे जो कैमराज होते हैं उन्हें आफ कर देते हैं, और साथ साथ में उस रोड पे एक ट्रक लाके खड़ा कर देते हैं, जिसे कि जब पुलिस आये तो उन्हें अंदर आने में दिक्कत हो, ये सारी जीज़े करने के बाद शाषा उस पूरे लॉकर को ही बैंक की खिड़की से नीचे फेक देती है, क्योंकि उसके पास सूपरमैन वाली पावर है, और फिर उस लॉकर को वो लोग कार में रखके वहां से भागने लगते हैं, लेकिन तब तक वहां पुलिस पहुच गई थी, और लिग बड़ी चालाकी से अपने डॉक्स को उन पुलिस वालों के बीच छोड़ देता है, जिसकी वज़े से वो लोग वहां से निकलने में कामियाब हो जाते हैं, अब थोड़ी देर बाद सुबह हो जाती है, और सारे लोग शहर से दूर एक जगाँ पर रुक के काफी एंजॉय करते हैं, कि तब ही गरांट फादर कहते हैं कि अब उनका मरने का टाइम आ गया है, वेल गरांट फादर अभी भी जिन्दा थे, वेल बोलते हैं कि मुझे यही पर छोड़ दो और तुम लोग चले जाओ, और उनकी यह बास सभी लोगमान लेते हैं और उन्हें मैं बठा कर चले जाते हैं, और जिसके थोड़ी देर बाद वो वही मर जाते हैं, वेल मुझे लगता कि गरांट फादर कितनी बार मरते हैं, वेल सुनने में थोड़ा अजीब लगता है कि कैसे कोई अपनी फैमिली मेंबर को मनने के लिए अके लिए छोड़ सकता है, लेकिन ये फिल्म है, यहां कुछ भी हो सकता है और ये फैमिली बहुत ही अलगतरा की है, वेल आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब रास्ते में और सबको उनके हिस्से के पैसे देता है, और उसी समय सुतलाना कहती है कि हमें ये काफी गलत किया, हमें गरान फादर को ऐसे मनने के लिए नहीं चोड़ना चाहिए था, उन्हें वापस लाना चाहिए था, लेकिन आल कहता है कि हम वहाँ वापस नहीं जाएंगे, ये बास तो लाना को काफी बुरी लगती है, और जिस वज़े से वह आल से कहती है कि तुम अपना हिस्सा लो और कार से उतर जा, उसकी बास सुनके आल काफी गुस्से में आ जाता है और कार से उतर जाता है, अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि आल ने पूरे एक मिलियन डॉलर उस डॉन को लोटा दिये थे, और अब वो उन पैसों को लेके किसी और कंट्री में जा रहा था, लेकिन वो ऐसे इन पैसों को लेके फ्लाइट में नहीं जा सकता था, जिस वज़े से वो एरपोर्ट में जाके उन पैसों को अपने पीट में बांध लेता है, जिससे की कस्टम्स वाले उसे पकड़ ना सके, अब वो बाहर आके अपनी फ्लाइट का इंदिजार कर रहता है, कि तब ही वो टीवी में देखता है कि सुटलाना और उसकी फैमिली को पुलिस ने पकड़ लिया है, अब आप लोग सूच रहे होंगे दोस्तों कि आखिर इन लोगों को पुलिस ने पकड़ा कैसे, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, वेल हुआ ये था कि ग्रान फादर के मनने के बाद उनकी बॉड़ी उसी फ्यूनियल एजेंट ने ले ली थी, जिसके पास सारे लोग गए थे, जिसके पास सारे ये लोग गए थे, और फिर जब वापस सुटलाना और उसकी फैमिली उस एजेंट के पास गए, तो ग्रान फादर की बॉड़ी लेने के लिए तो उसने मना कर दिया, जिसके बाद सुटलाना की फैमिली ने उसे वन मिलियन डॉलर का ओफर दिया, और वो बंदा फानली मान गया और उसने बॉड़ी लोटा दी, लेकिन दोस्तों, यहाँ पर उस एजेंट को थोड़ा सा इन लोगों पे शक हो गया, उसने पुलिस को बता दिया, जिसके बाद पुलिस ने तलाशी ली, और इनके सारे सच सामने आ गया और उन्हें पकड़ लिए गया, मतलब दोस्तों, यह कहानी सुनके यह लगता है कि नकल करने के लिए भी अकल चाहिए, अब नेक्स सीन में हम देखते हैं कि और ग्रांट फादर को जिन्दा लेके पहुँच जाता है, मतलब कि ग्रांट फादर कभी मरे ही नहीं थे, मतलब वो अभी भी जिन्दा है, यह बंदा कभी मरे गा है नहीं, यहां में पता चलता है कि उन्हें जिन्दा ही दफना दिया गया था, अब ग्रांट फादर के आते ही सारे लोग एक रीच में आ जाते हैं, जिसके बाद उनकी पावर सो वापस आ जाती है, और फिर क्या सारे लोग पूरे कोट में तबाही मचाना चालू कर देते हैं, यह लोग कोट में होते हैं, लीटा ओल के जजच के उपर चल जाती है, और यहां भी एक बहुती फ़नी सीन दिखाया गया, यहां यह फैमली बहुती अजीब जीब चीज़े करती है, की बाहर आ जाते हैं, लेकिन वहां काफी पुलिस होती है, तो लीटा उनके सामने उड़ने लग जाती है, और सारे पुलिस वाले उसे देख के शौक हो जाते हैं, जिसके वज़े से उनका ध्यान भटक जाता है, और इसी बीच सभी लोग वहां से कार से भागने लग जाते हैं, वो लोग एक पूर्ट पे आते हैं, जहां उन्हें वही डॉन मिलता है, जिसे के हमने मुवी के शुरुआत में देखा था, वो अल की मदद करता है, और सारे लगों को एक कंटीनर में बंद करके, उन्हें शिप से चाइना वेज़ देता है, वो उनकी जान मचा लेता है, विल ये डॉन वाला सीन देखे आपको एक कोट याद आ गया होगा, कि डॉन जज़े बुग बाइट्स कवर, मतलब कि वो डॉन दिल का अच्छा था, बस दिखने में खतरनाग था, तो ये पूरी फुल्म में यही दिखाने की कोशिश की गई है दोस्तों, कि अगर आप अपनी फैमिली के साथ हो, तब ही आप ताकतवर हैं और सारी मुश्किलों से लड़ सकते हैं, जो कि रियल लाइफ में भी सच है, और दोस्तों इसी मैसेज के साथ ये कहानी खतम हो जाती है, तो ये कहानी आपको कैसी लेगी नीचे कॉमन करके ज़रूर बताएगा, मिलते हैं आप से एक लिए उड़ी में, थैंक ये सो मुच वाचिंग, पीस आउट.